तो एक तरफ पूरी दुनिया इंतजार कर रही है कि रूस और यूक्रेन के बीच जंग कब खत्म होगी, लेकिन Putin के इरादे से साफ है कि उन्होंने यूक्रेन को दुनिया के नक्शे से ही हटाने का मन बना लिया है। पूरी दुनिया को उम्मीद है कि बातचीत से समाधान निकलेगा, लेकिन ज़ेलेंस्की भी किसी भी हाल में झुकने को तैयार नहीं है।
मिसाइल ड्रोन से वॉर जोन में जबरदस्त तबाही मची हुई है। Putin के इरादे खतरनाक हैं। वहीं ज़ेलेंस्की ने भी अब टारगेट बदला है। रूस के कई शहर यूक्रेन के निशाने पर हैं। विद्रोही लड़ाकों की मदद से यूक्रेन रूस के अंदर लगातार टारगेटेड हमले कर रहा है। इस बुलेटिन में हम आपको वॉर जोन की तमाम बड़ी खबरें दिखाएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि अमेरिका की नई प्लानिंग ने कैसे Putin की बेचैनी बढ़ा दी है।
लेकिन आइए शुरुआत कर लेते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ। ज़ेपोरिजिया परमाणु प्लांट से जुड़ी हुई बड़ी खबर यह है कि परमाणु प्लांट में खतरा बढ़ गया है। आई ए ई ए ने प्लांट की सुरक्षा पर चिंता जाहिर की है। प्लांट के पास सैन्य गतिविधियां दरअसल बढ़ गई हैं, जिसके बाद यह बड़ा खतरा एक बार फिर से ज़ेपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट पर मंडराता हुआ। खतरे को देखते हुए प्लांट के कर्मचारी कम किए गए, ये भी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है।
तो वहीं ज़ेपोरिजिया से खतरा तो बढ़ ही रहा है, साथ ही रूस यूक्रेन युद्ध का असर भी पूरी दुनिया पर पड़ा है और इस बीच रूस और यूक्रेन का भयंकर युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा।
सितंबर में ही सर्वनाश का सबसे बड़ा सायरन बज गया है। यूक्रेनी फोर्स ने इस बार जो कुछ किया है उससे क्रोधित Putin परमाणु संहार कर सकते हैं। एटमी सुनामी आने का सायरन बजने लगा। सवाल यही है कि अब Putin क्या करेंगे? क्या Putin के प्रतिशोध का अस्त्र परमाणु बम होगा?
Putin अब ऐसी बारूदी बारिश करने वाले हैं जिससे यूक्रेन पूरी तरह से मिट जाएगा। रूस यूक्रेन से ऐसा बदला लेने वाला है जिसमें यूक्रेन खंडहर बन जाएगा। Putin के प्रतिशोध की वजह बनेंगे वो हमले जो यूक्रेन रूसी जमीन पर कर रहा है। यूक्रेन रूसी शहरों को लगातार ड्रोन हमलों से टारगेट करने की कोशिश कर रहा है।
यूक्रेन के इन्हीं ड्रोन हमलों से क्रेमलिन क्रोध से भर गया है और महाविनाश करने की कसम खा ली है। Putin ने यूक्रेन को खत्म करने का आदेश दे दिया है। अब रूसी सेना किसी भी हद तक जाने को तैयार है।
Putin ने यूक्रेन में महाविनाश करने का ऑर्डर क्यों दिया, अब इसे भी जान लीजिए। दरअसल एक महीने से यूक्रेनी सेना रूस के अंदर लगातार हमले कर रही है। मॉस्को, क्रीमिया, ब्रियांस्क, बेलगोरोद जैसे शहरों पर ड्रोन हमले हो रहे हैं। यहां तक कि सेवेस्तोपोल में रूस की ब्लैक सी फ्लीट पर भी कई बार ड्रोन हमले की कोशिश की गई। हालांकि यूक्रेन के ज्यादातर हमले नाकाम हो गए। ये हमले मॉस्को, ब्रियांस्क और बेलगोरोद में हुए। यूक्रेनी सेना ने सुबह सुबह इन तीनों शहरों पर एक साथ धावा बोला।
यूक्रेन के ज्यादातर ड्रोन हमले नाकाम हो रहे हैं। बावजूद इसके यूक्रेनी फोर्स रूस को बड़ा जख्म देने की कोशिश कर रही है। पिछले चौबीस घंटे में यूक्रेन ने रूस के तीन शहरों में ड्रोन हमला करने की कोशिश की और उसके कई हमले सफल भी हो गए।
ब्रियांस्क में यूक्रेनी सेना ने सुबह सुबह ड्रोन हमले किए। एक ड्रोन इमारत पर जाकर गिरा। इमारत में भीषण आग लग गई। यूक्रेन का दावा है कि यह रूस का हथियार गोदाम था जो ड्रोन हमले में तबाह हो गया। ब्रियांस्क में यूक्रेनी हमले में रूस की डिफेंस फैक्ट्री भी तबाह हो गई। रूस की राजधानी मॉस्को में यूक्रेन ने दो जगहों पर ड्रोन से तबाही मचाने की कोशिश की। रूस का दावा है कि उसने दोनों हमलों को नाकाम कर दिया, लेकिन सच यह है कि ड्रोन हमले के बाद मॉस्को की दो सरकारी इमारतों में आग लग गई। रूस के बेलगोरोद शहर में भी यूक्रेन ने कई ड्रोन हमले किए, लेकिन रूसी एयर डिफेंस ने इन हमलों को नाकाम कर दिया। खेरसोन में यूक्रेनी फोर्स ने रूसी इंटेलिजेंस अधिकारियों को लेकर जा रही कार को उड़ा दिया।
चौबीस घंटे में यूक्रेनी फोर्स जिस तरह से हमले कर रही है, उससे लग रहा है कि ज़ेलेंस्की ने हमले की रणनीति बदल दी है। अब यूक्रेनी सेना रूस के हथियार फैक्ट्री, हथियार गोदाम और रूसी जनरल को टारगेट कर रहे हैं।
ज़ेलेंस्की सेना को इसमें कामयाबी भी मिल रही है। चौबीस घंटे में रूस को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है।
Ukraine के हमलों में रूस की तीन डिफेंस फैक्ट्री जल गई। मॉस्को, ब्रियांस्क और बेलगोरोद में छह इमारतों को नुकसान पहुंचा है। खेरसोन में रूस के इकतीस सैनिक मारे गए हैं। यूक्रेन के इसी काउंटर अटैक से पुतिन और क्रेमलिन आग बबूला है। पुतिन ने भीषण बमबारी का आदेश दिया तो रूसी सेना ने ओडेसा में शाहिद ड्रोन से जबरदस्त हमला किया। रूस के इस हमले में यूक्रेन की फ्रंट लाइन खत्म हो गई। रूसी सेना के हमले और पुतिन के तेवर बता रहे हैं कि रूस अब एक ऐसा विध्वंसक बदला लेने वाला है जिसमें यूक्रेन का खात्मा हो जाएगा। परमाणु हमले का डर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे नेटो टेंशन में है। अमेरिकी विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता Margaret McLeod T V nine Bharatvarsh के स्टूडियो पहुंची। उनसे टीवी नाइन भारतवर्ष ने युद्ध को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि युद्ध तभी खत्म होगा जब पुतिन चाहेंगे। यही सच भी है, युद्ध तभी खत्म होगा जब पुतिन चाहेंगे।
जब Putin ने लड़ाई को ख़त्म करे तो ये जंग ख़त्म करेंगे करेगा। जब यूक्रेन अगर यूक्रेन लड़ने लड़ाई ख़त्म करे तो यूक्रेन ही ख़त्म हो जाए। पूरी दुनिया रूस रूस की तरफ देख रहे हैं उसका सोल्यूशन के लिए।
अब दो ही विकल्प है, पहला या तो पुतिन खुद ही युद्ध रोकने का ऐलान कर दें या फिर यूक्रेन को खत्म कर दें। Bureau report, T V nine Bharatvarsh.
युद्ध के मैदान से इस वक्त वॉर ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, वो ये कि काला सागर में यानी ब्लैक सी में ब्रिटेन ने भेजा है लड़ाकू विमान। यूक्रेनी जहाजों की सुरक्षा के लिए ये विमान भेजा गया है। यूक्रेन से आने वाले अनाज की सुरक्षा के लिए इस विमान का इस्तेमाल किया जाएगा। काला सागर में रूस की निगरानी करेंगे इस जहाज के जरिए। तो देखिए किस तरह से जो ग्रेन डील है और गेहूं यहां से सुरक्षित बाहर निकाला जा सके उसको लेकर सतर्कता बरती जा रही है। यूक्रेन के आने वाले अनाज की सुरक्षा के लिए ऐसा कदम उठाया जा रहा है। यूक्रेनी जहाजों की सुरक्षा के लिए भेजा गया है विमान।
रूस यूक्रेन युद्ध की अपनी रफ्तार कायम है। रूस के लगातार प्रहार से यूक्रेन कई मोर्चे पर कमजोर पड़ता जा रहा है। माना जा रहा है कि यूक्रेन के लिए अब बर्फबारी तक मुश्किलें काफी ज्यादा बढ़ सकती हैं।
नेटो देश यूक्रेन का हौसला बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि यूक्रेन किसी तरह मुकाबले में बना रहे।
लगता नहीं है कि अब हार टलेगी। लगता नहीं है कि यूक्रेन अब टिका रह सकेगा।
Землю, костяк цієї армії.
Ребята, ताबड़तोड़ प्रहार के सिलसिले के बीच अब रूस की जीत का रास्ता थोड़ा साफ होता नजर आ रहा है। बर्फबारी तक किसी तरह यूक्रेन युद्ध में कायम रहे, इसकी कोशिश पश्चिमी देशों में शुरू हो गई है। ओडेसा में रूस का ताबड़तोड़ प्रहार जारी है। तभी रूस का एक ड्रोन इस इमारत से टकराया और फिर भयंकर आग लग गई। ज़ेपोरिजिया में रूस की एरोस्पेस फोर्स ने मोर्चा संभाल लिया है। यहां रूस ने पाँच सौ किलो के बम से हमला किया। एक के बाद एक चार बम के हमले से जंगल का एक बड़ा इलाका दहल उठा। russian एरोस्पेस फोर्स के लड़ाकू हेलीकॉप्टर्स ने हमला तेज कर दिया है। यूक्रेन के अलग अलग इलाकों में कई बार हवाई हमले किए गए। दावा है कि इन हमलों में यूक्रेन के कई ठिकानों को तबाह कर दिया गया। यूक्रेन के कई आर्मर्ड व्हीकल को भी निशाना बनाया गया है। कुपियांस्क में भयंकर जंग चल रही है। रूस की सेना ने इस इलाके को घेर लिया है। यूक्रेन की आर्मी बाहरी इलाकों से हमला कर रही है, लेकिन रूस के सैनिकों का मजबूत घेरा तोड़ने में नाकाम हो रही है। ग्रेनेड लॉन्चर और टैंक से कुपियांस्क में russian फौज चौकसी बरत रही। रूस ने यूक्रेन के एक ड्रोन अटैक को नाकाम कर दिया। जमीन पर पड़ा यह ड्रोन रूस के लिए बेहद घातक साबित हो रहा है। रूस के ड्रोन लगातार सर्च अभियान चला रहे हैं। इस इलाके में रूस के ड्रोन में यूक्रेनी सैनिकों का एक ठिकाना नजर आया। रूस के ड्रोन ने उस इमारत को तबाह कर दिया। सूमी में सब कुछ बर्बाद हो चुका है। ये तस्वीर एक स्कूल की है। रिहायशी इमारतों के साथ स्कूल और अस्पताल भी तबाह हो चुके हैं। इस कार में रूस की खुफिया एजेंसी और सेना के अफसर सवार थे। अचानक कार में जोरदार धमाका हुआ। खेरसोन में हुए इस धमाके में एक russian अफसर की मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से जख्मी हो गया।
और इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है ब्रियांस्क से, जहां यूक्रेन का हमला नाकाम हुआ है। रूस ने तीन यूक्रेनी ड्रोन यहां पर मार गिराए हैं। रूस के रक्षा मंत्रालय की ओर से इस बात की जानकारी दी गई है। तस्वीरें भी आपके सामने हैं जहां पर ब्रियांस्क से ये तस्वीरें सामने आ रही है। रूस ने तीन यूक्रेनी ड्रोन को मार गिराया।
लेकिन जंग में कई बार बड़ी रणनीति के तहत थोड़ी देर के लिए पीछे भी हटना पड़ता है। अक्सर इस अचूक रणनीति को सामने लाने वाली सेना भांप नहीं पाती है, सामने जो खड़ी होती है और विरोधी सेना के बिछाए जाल में फंस जाती है।
बिल्कुल, पुतिन ने क्रीमिया में कुछ ऐसी ही रणनीति अपनाई, जिसके बाद बहुत बड़ी संख्या में ज़ेलेंस्की के सैनिक पुतिन के चक्रव्यूह में फंस गए। क्या है पुतिन की रणनीति, इस रिपोर्ट में समझिए।
क्रीमिया में कैसे घिर गया यूक्रेन? क्रीमिया व्यूह में कैसे फंसे ज़ेलेंस्की? पुतिन का भ्रमजाल अब होगा बड़ा नरसंहार। क्या रूस ने क्रीमिया की ओर बढ़ते ज़ेलेंस्की की सेना को अपने चक्रव्यूह में फंसा दिया है? क्या क्रीमिया को वापस लेने के अभियान ने ज़ेलेंस्की को मौत के मुंह में डाल दिया है? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेन अब क्रीमिया पर बड़ा हमला करने की हालत में नहीं है, बल्कि पुतिन ने ज़ेलेंस्की की सेना को क्रीमिया में चारों तरफ से घेर लिया है। क्रीमिया में यूक्रेन की सेना पर रूस ने पूरी तरह से फंदा कस दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रक्षा जानकारों का मानना है कि ज़ेलेंस्की की सेनाएं दक्षिणी और पूर्वी यूक्रेन में न सिर्फ पिछड़ चुकी हैं, बल्कि यूक्रेन की बहुत बड़ी सेना को पुतिन ने अपने कूट जाल में फंसा लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेनी सेनाएं ज़ेपोरिजिया में रोबोताइन के पास फंस गई हैं। रूस ने यूक्रेन की सेना को पहली और दूसरी डिफेंस लाइन के बीच फंसा दिया है। यूक्रेन के पास क्रीमिया पर पूरी तरह से हमला करने के लिए संसाधन नहीं है।
लेकिन ये सब कुछ Putin की उस युद्ध नीति से संभव हुआ जिसे दुनिया के बड़े बड़े रणनीतिकार भी नहीं समझ पाते हैं। पहले तो Putin ने ज़ेपोरिजिया के रोबोटाइन से अपनी सेना की वापसी का दिखावा किया। जब बहुत बड़ी संख्या में यूक्रेन के सैनिकों ने रोबोटाइन क्षेत्र के अंदर कदम रखा तो रूसी सेना बड़ा दांव चलते हुए पीछे हट गई।
रोबोटाइन में रूस की सेना के पीछे हटते ही ज़ेलेंस्की की सेना को यह भ्रम हो गया कि Putin ने इस इलाके में हार मान ली है।
रोबोटाइन में रूसी सेना के पीछे हटते ही यूक्रेन को यह भ्रम हो गया कि क्रीमिया पर वापस कब्जा करना अब उसके लिए आसान हो जाएगा।
लेकिन यह सब Putin की एक चाल थी। Institute for the Study of War के मुताबिक साउथ ईस्ट यूक्रेन में रूस की डिफेंस लाइन का टूटना Putin की एक ऐसी कूटनीति थी जिसके पीछे उनकी दूरगामी योजना छिपी थी, क्योंकि साउथ ईस्ट यूक्रेन में जैसे ही ज़ेलेंस्की की सेना सेकंड डिफेंस लाइन पर पहुंची, रूस ने यूक्रेनी सेना को चारों तरफ से इस तरह से घेर लिया जैसे दानों के लालच में परिंदा जाल में फंस जाता है। रूसी सेना के रोबोटाइन छोड़ते ही यूक्रेनी सेना दक्षिण यूक्रेन में आगे बढ़ने लगी। Putin को इसी मौके का इंतजार था, क्योंकि शुरुआती सफलता से उत्साहित होकर ज़ेलेंस्की ने रोबोटाइन में बहुत बड़ी संख्या में अपनी सेना उतार दी थी। अब यूक्रेनी सेना का बड़ा हिस्सा रूस के चक्रव्यूह में फंस गया है।
क्रीमिया में बड़ी संख्या में यूक्रेन की सेना के फंस जाने के बाद अब Putin बड़ा कदम उठाएंगे। रूस की सेना यूक्रेनी सैनिकों का बड़ा संहार कर सकती है।
दूसरी जगहों की तरह रोबोटाइन में भी रूस के दस हजार सैनिकों का जमावड़ा लगा हुआ है। यूक्रेन के कमांडर यहां भी सरेंडर के लिए मजबूर हो सकते हैं।
हाल के दिनों में यूक्रेन ने क्रीमिया पर कब्जा करने के लिए बड़ा अभियान शुरू किया था। क्रीमिया में ज़ेलेंस्की की सेना ने बड़े हमले भी किए। इस बीच यूक्रेन ने यह भी कहा कि रूसी सेना यूक्रेन के समुद्री ड्रोन से बचने के लिए खुद को बंदरगाहों या खाड़ियों में छिपाए हुए। इसका मतलब यह भी माना जा रहा है कि क्रीमिया में यूक्रेन के ड्रोन हमलों से रूसी सैनिक तो सुरक्षित हैं, लेकिन यूक्रेन खुद को घिरा हुआ महसूस कर रहा है। Bureau report, T V nine Bharatvarsh.